दोस्तो हैकर ये शब्द सुनते ही हमारे दिमाग में कैसे व्यक्ति का खयार आता है जो घर बैटे ही अपने कम्प्यूटर की मदद से किसी भी इनसान के बैंक अकाउंट से सारा पैसा उड़ा ली जाता है क्योंकि फिल्मों में हम हैकर्स को अक्सर इसी तरह के काम करते हुए कमपनिया एथिकल हैकर्स को अनकी मुhn मांगिस सेलरी पर जॉब देने के लिए तयार हो जाती हैं साथ ही आपको बताएंगे के भारत में वो कौन सी कमपनिया हैं जो हैकर्स को नौकरी देती हैं और इंडिया में एथिकल हैकर की एवरेज सेलरी कितनी होती है तो चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम आपको ये समझाते हैं कि एथिकल हैकर्स आकर कौन होते हैं और उनका क्या काम होता है असल में इंसान आज साइन्स और टिकनोलिजी के क्षित्र में काफी तरक्की कर चुका है जिसके चलते आज दुनिया का हर काम इंटरनेट पर कम्प्यूटर से जोड़ा जा रहा है और ऐसे में पूरी दुनिया के अंदर ही साइबर अपरादों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है एक शातिर हैकर दुनिया के किसी भी कौने में बैटकर आपके सिस्टम और आपके कम्प्यूटर में गुश सकता है और आपको ऐसे ऐसे तरीकों से नुक्सान पहुचा सकता है जिनके बारे में आपने सोचा तक नहीं होगा दरशल दुनिया में दो प्रिकार के हैकर्स होते है इसमें पहले वो हैकर होते हैं जो अपने फाइदे के लिए गहर कानूनी तरीके से दूसरे के सिस्टम में गुशते हैं और उन्हें नुक्सान पहुचाते हैं इसी तरह की आपराधिक गतिविदियों को अंजाम देने वाले इन हैकर्स को ब्लैक हैट हैकर्स कहा जाता है इसके बाद वो हैकर्स होते हैं जो सिस्टम को सुरक्ष अपरदान करने और लोगों को ब्लैक हैट हैकर्स से बचाने का काम करते हैं और इस तरह के hackers को white hat hackers या कहें ethical hacker कहा जाता है अब जैसा कि हमने बताया कि दुनिया में cyber crime काफी ज़ादा बढ़ चुका है ऐसे में बड़ी बड़ी tech कंपनियों की computer system पर हर समय खत्रा मंड राता रहता है यही वज़ा है कि black hat hackers से system को बचाए रखने के लिए आज दुनिया भर की बड़ी बड़ी कंपनिया ethical hackers को job देती है जिसमें facebook, microsoft, google और apple जैसी नामी गिरामी कंपनिया भी शामिल है अब चुकि ethical hacker का काम system को सरक्षित रखना होता है जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है इसलिए ये कंपनिया आज ethical hackers को उनके काबलियत के अनुसार मुह मांगी रखम देने को तैयार हो जाती है हलाकि ये तो बात होई उन विदेशी कंपनियों की जो hackers को नौकरी पर रखते हैं और अब हम बात करते हैं कि हमारे भारत के अंदर एक ethical hacker की average salary कितनी होती है और साथ ही वो कौन सी भारती कंपनिया है जो आज hackers को जौब दे रही है इस तरह की जानकारी हम Indian School of Ethical Hacking यानि ISOEH की website पर जाकर आराम से देख सकते हैं वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि ISOEH एक Cyber Security Training Institute है जिसे इंडिया का टॉप ethical hacking institute भी कहा जाता है यानि आप इस institute से hacking course करके एक certified ethical hacker बन सकते हैं खैर वापस topic पर लोटते हुए ये बात करते हैं कि Indian ethical hacker की average salary कितनी होती है इस website पर आपको इसके बारे में अलग से एक article लिखा हुआ मिल जाएगा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि भारत में अलग-अलग पदों पर ethical hackers को अलग-अलग salary दी जाती है एक information security analyst की average salary पांच से छे लाख रुपई वार्शिक के बीच होती है जबके एक security consultant की average salary आठ लाख रुपई तक पहुँझाती है साथ ही एक information security manager की वार्शिक average salary बीस लाख रुपई से भी उपर हो सकती है इससे पता चलता है कि hacking के field में company लोगों को बहुत अच्छी salary दे रही है अब बात करते हैं उन Indian companies की जहां ethical hackers को job दी जाती है इस website के page को थोड़ा सा नीचे scroll करके आपको ये जानकारी भी देखने को मिल जाएगी आप देख सकते हैं कि Wipro, Wipro Technologies, IBM India और EY जैसी company आज hackers को job दे रही है इसके अलावा यहाँ आपको ethical hacking से जुड़ी और भी बहुत से एहम जानकारी मिल जाएगी जिसे आप website पर जाकर आराम से चेक कर सकते हैं बागी दोस्तों आज World Wild Factor किस वीडियो में बस इतना ही ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भोलिए धन्यवाद